नमस्कार, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आपकी कोई भी वेबसाइट है और आप उस वेबसाइट में, जैसे कि अगर आपका एक youtube channel है और youtube channel का जो बटन है आप अपनी वेबसाइट में लगाना चाहते हैं तो आप किस तरीके से लगा सकते हैं। एक्चुअली में इससे फ़र्क क्या पड़ता है? इससे फ़र्क ये पड़ता है, अगर आप कुछ ऐसा कंटेंट डालते हैं जो कि आपके यूट्यूब पर भी उसी कैटेगरी का है और आपकी वेबसाइट भी उसी कैटेगरी की है, जैसे कि टेक्नोलॉजी की ही वेबसाइट है और टेक्नोलॉजी से ही related आपका youtube channel है, तो आप अपने youtube channel का जो यूट्यूब बटन है वो आप अपनी वेबसाइट में लगा सकते हैं। इससे यह है, अगर आपकी वेबसाइट पर कोई जाता है और आपके youtube channel के बटन को क्लिक करता है तो वो सब्सक्राइब कर लेगा और आपके youtube channel पर सब्सक्राइब भी बढ़ेंगे और वो डायरेक्ट आपके youtube channel पर आ भी जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, आप इसे लगा सकते हैं। तो किस तरीके से लगा सकते हैं, चलिए जान लेते हैं।
सबसे पहले मैं अपनी वेबसाइट को यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ, जो कि आप देख पा रहे हैं वर्डप्रेस पर मैंने यहाँ पर वेबसाइट बनाई हुई है, ठीक है। उसके बाद में मैं आऊँगा यहाँ पर अपीयरेंस, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। उसके बाद में विजिट, इस पर मैं सिंपली क्लिक कर दूँगा। जैसे ही हम क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। मैंने पहले ही यहाँ पर लगा रखा है बटन, तो मैं इसे यहाँ पर जो कमांड, जो कमांड है मैं यहाँ से इसे डिलीट कर देता हूँ और जो बटन है वो मेरा हट जाएगा। और मैं यहाँ से अपडेट कर देता हूँ और ये सेव हो चुका है। उसके बाद में आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल में लिख देना है कंफर्म बटन, ठीक है। आप एक बार स्पेलिंग को चेक कर लीजिएगा, इस तरीके से लिखना है, सर्च कर देना है। आपके सामने पहली वेबसाइट आ जाएगी, इसी पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर लोड होगा। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आपको यहाँ पर सारी डिटेल्स मिल जाती है। कहने का मतलब है ये वेबसाइट आपको एक कमांड्स बना के देती है और आप जानते हैं कि वेबसाइट में कमांड्स ही देना होता है, जो कि आप देख पा रहे हैं ये कमांड्स दिया हुआ है। अब इसे हमें बदलना है अपने youtube channel के कमांड्स में, ठीक है। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, सबसे पहले हम अपने youtube channel पे जाएंगे। youtube channel पर जाने के बाद आपके जो youtube channel का यूआरएल होता है, तो यहाँ पर देख पा रहे हैं ये यूआरएल है और यहाँ पर आपका चैनल स्लैश, इसे छोड़कर आपको इसे कॉपी कर लेना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर कॉपी किया है। उसके बाद में आपको यहाँ पर गूगल ड्राइव्स, इस पर आपको पेस्ट कर देना है। यहाँ पर डरने वाली बात है ना, ये गूगल की वेबसाइट है। अब आप देख पा रहे हैं ये धीरे धीरे चेंज होता रहेगा, ठीक है। जो जो हम बदलाव करेंगे वो वैसे ही चेंज होता रहेगा। यहाँ पर हम फुल पर कर देते हैं।
देख सकते हैं अब इतना चेंज हो गया। उसके बाद में हम यहाँ पर डिफ़ॉल्ट डार्क, तो आप इसे सेट कर सकते हैं। तो मैं इसे फ़िलहाल तो अभी डिफ़ॉल्ट पर ही रहने देता हूँ और इस बटन को आप कभी भी हटाकर कभी भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब है आप अपने हिसाब से यहाँ पर बदलाव भी कर सकते हैं इसके अंदर। तो चलिए आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो बटन है कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है। उसके बाद में आपके सब्सक्राइबर्स हैं वो भी देखने को मिल रहे हैं, तो मैं इसे डिफ़ॉल्ट पर ही सेट कर देता हूँ। और अब जो यूट्यूब में जो ऑप्शन है कि सब्सक्राइब हाइड नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो आप इसमें हाइड कर सकते हैं। जैसे कि शो हो रहा है तो मैं इसे हाइड कर देता हूँ। तो देख सकते हैं सब्सक्राइबर्स यहाँ से हट चुके हैं, यानी गायब हो चुके हैं। उसके बाद मैं इसे यहाँ पर कंट्रोल इसे कॉपी करूँगा, वो सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद मैं कॉपी कर लूँगा माउस से, ठीक है। उसके बाद में हम अपनी वेबसाइट पर जाएंगे और यहाँ पर अपीयरेंस पर जाएंगे और विजिट पर जाएंगे। उसके बाद में हमारे सामने आ जाएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। आप कहाँ पर लगाना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सेट करेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल पर मैं यहाँ पर प्लस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर लिख देना है एच टी, या फिर आप यहाँ पर सारे जो ब्राउज़र का ऑप्शन देखने को मिल रहा है जिससे आप सिंपली क्लिक करेंगे। मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ और आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे कि youtube channel की लिंक वगैरह लगाना है तो आपको इस वाले ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है एच टी एम एल, ठीक है। यहाँ पर मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर प्रेस करना है और माउस से आपको जहाँ पर भी इसे सेट करना है वहाँ पर आप लगाएंगे। जैसे कि मैं टॉप में लगाऊंगा सर्च बार के पास में, ठीक है, तो मैं इसे यहाँ पर छोड़ देता हूँ। उसके बाद में हमारे सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, प्रीव्यू आप करेंगे तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं किस तरीके से दिखाई देगा। उसके बाद में इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो आप इसे किस साइड में रखना चाहते हैं ये सारी चीज़ें आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं ऐसे ही रहने देता हूँ, आप भी ऐसे ही रहने दीजिएगा, छेड़छाड़ मत कीजिएगा, क्योंकि इस साइड में जो हमारा पोस्ट लिखा हुआ आएगा लेफ्ट में और राइट में हमारा जो कि बटन वगैरह होते हैं वो आएंगे, ठीक है। तो हम ऐसे ही रहने देते हैं और उसके बाद में अपडेट कर देते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं सेव हो चुका है। अब ये हमारा यहाँ पर सेव हो चुका है। उसके बाद में हम चलिए देख लेते हैं, अभी कुछ सेकंड रुक जाएंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए हम विजिट वेबसाइट पर जाएंगे, विजिट वेबसाइट पर, और उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा youtube channel का सब्सक्राइबर्स का बटन है वो यहाँ पर आ चुका है। अब कोई भी इस बटन पर सिंपली क्लिक करेगा, जैसे कि मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ अभी, ठीक है, तो मैं यहाँ पर रिफ़्रेश कर लिया है और मैं यहाँ पर इसे अगर इस बटन पर कोई भी क्लिक करेगा तो वो डायरेक्ट youtube channel पर चला जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर लगा सकते हैं। इसी के साथ में अगर आप यहाँ पर और भी कुछ बदलाव करना चाहते हैं तो आप बदलाव कर सकते हैं, जैसे कि डार्क वगैरह में, ठीक है। और आप यहाँ पर जैसे कि सब्सक्राइबर जो हाइड है वो आप यहाँ पर दिखा सकते हैं। तो आप यहाँ पर आप जो कमांड है वो आपकी इस तरीके से बन गई है, तो आप इसे सिलेक्ट करके और उसके बाद में भी कर सकते हैं।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की इस video में हम सब सीख गए होंगे कि आखिर किस तरीके से अपनी वेबसाइट में यूट्यूब बटन को सेट किया जाता है। इसके अलावा अगर आपका कोई भी अन्य कोई सवाल है या फिर आपका कोई भी जवाब है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।